एक जंगल में जो हिंद के दिल में बसा था, वहाँ अनेक प्रकार के पंछी रहते थे। उनमें से एक था विशाल रंगों के साथ नृत्य करने वाला मोर, जिसका नाम था प्रिया, और दूसरा था सुरों से भरपूर मधुर आवाज वाला बुलबुल, जिसका नाम था भोला। एक जंगल में जो हिंद के दिल में बसा था, वहाँ अनेक प्रकार के पंछी रहते थे। उनमें से एक था विशाल रंगों के साथ नृत्य करने वाला मोर, जिसका नाम था प्रिया, और दूसरा था सुरों से भरपूर मधुर आवाज वाला बुलबुल, जिसका नाम था भोला। एक दिन जंगल में एक अप्रत्याशित घटना हुई। एक चालाक लोमड़ी जंगल के आसपास घूम रही थी, जिससे पंछियों में हलचल मच गई। वे डर से कांपने लगे और अपनी जान बचाने के लिए छिपने की कोशिश करने लगे। डर के बीच भोला ने समझा कि उन्हें मिलकर काम करने की आवश्यकता है। उसने पंछियों को एकत्रित किया और उन्हें साथ मिलकर लोमड़ी से निपटने की योजना बनाने के लिए प्रेरित किया। भोला के नेतृत्व में पंछियों ने मिलकर काम किया। हर कोई अपनी अनूठी क्षमताओं से योजना में योगदान दिया। कुछ ने टहनियां और पत्तियां इकट्ठी की तो कुछ ने अपनी चहचहाहट और पंखों की धड़कन से विचलित किया। प्रारंभ में प्रिया अपनी असमर्थता से इनकार करती रही, लेकिन जब योजना की सफलता देखी और अपने सहपंछियों को सामूहिक योगदान देते देखा, उसके दिल में पश्चाताप की एक झलक उठी। वह समूह का हिस्सा बनना चाहती।